आईए नाजरीन आज हम आपको एक बहुत ही मज़ेदार चीज बनाना सिखलाते हैं इसके लिए हमने एक कप जो चाय वाला कॉर्णिंग वेयर का मग होता है वो भर के बेसन का लिया है जिसको के हमने बहुत बारी छलनी में से गुजार लिया है यानि के वन कप ऑफ ग्रैम फ्लार और ये दो कप जो हैं ये दही के हैं योगर्ट के इसके साथ ही हमने खूब सारा कड़ी पता लिया है कड़ी लीव और वन होल गार्लिक लिया है 2 inches of ginger लिया है 1 medium size onion लिया है और 2 medium size tomatoes लिया है spices में हमने half teaspoon जो है वो pomegranate seed लिया है अनारता ना और half teaspoon अजवाइन लिया है half teaspoon cumin seeds लिया है और half teaspoon ही हमने whole black pepper लिया है काली मिर्चे one and a half tablespoon salt लिया है one and a half tablespoon chili powder one and a half tablespoon coriander powder and three quarter of teaspoon turmeric है two cups जो है यह पर पॉल्यों के लिया बेसन लिया है gram flour और one medium size onion लिया है और खूब सारी green chilies लिया है one tablespoon जो है यह crushed chilies लिया है one tablespoon coriander powder लिया है one teaspoon baking powder है one teaspoon full salt है और half teaspoon whole black pepper है half teaspoon cumin seeds है half teaspoon pomegranate seeds है और half teaspoon ही अजवाइन है और अब यह जो चीजें आपको दिखाई दे रही है यह हमने तड़के के लिए रखी हुई है और इसमें यह कड़ी पता है और one teaspoon जो है अजवाइन है और one teaspoon ही cumin seeds है और साथ ही हमने यह whole dried red chilies ली हुई है अब यह करीबन five and a half liter या six liter जो है यह पानी होगा हमारी pot में और इसमें हम यह चान कर gram flour जो है उसको शामिल कर देंगे जो के एक cup था और इसके बाद आप इसमें जो two cup yogurt था उसको चान कर इसी तरह पानी में शामिल कर लेंगे और इसको थोड़ा सा हिला लेंगे ताकि बेसन अच्छी तरह से मिल जाए और साथ ही जो two tomatoes थे one whole garlic था two inches of ginger थी और कड़ी पता वगयरा था वो आप इसमें शामिल कर देंगे और इसके बाद जो है वो salt chilies coriander powder और इंडर्मरिक चार टुकड़े करके आप जो medium onion था वो इसमें शामिल करते हैं और इसको थोड़ा सा हिला दें और यह जो कड़ी पत्ते की जो sticks होती है वो भी बहुत कुश्बुदार होती है तो वो भी हम इसमें शामिल कर लिया करते हैं ताकि अच्छी कुश्बु आ जाए तो इसके बा जो सारा मसाला हमने एक तरफ रखा हुआ था वो सारा कुश्बु इसमें शामिल कर लेंगे और ग्रीन चीली जो है खूब सारी वो छोटी छोटी नहीं काटनी है बलके बहुत बड़ी बड़ी रहने देनी है कि जो चाहे वो निकाल दे और जो चाहे वो इससे खाले इसकी इस तरह से ग्रीन चीली जो है वो पकोड़ियों में डालने की एक बड़ी खास ब्यूटी है तो इसके बाद आप इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें लेकिन यह है कि मिक्स करने में आप अपनी कड़ी से गाफिल ना हो जाएं चूँके कड़ी का काम है कि वो उबलती है औ अपनन result से नहींता हो है कि हाइप टे यह कोड़ी यह होता है कि बाद बाद चूँके कड़ी तो आपने इसको आप द Yakर Wasp मैं लेकिन है कि यहां मिक्सची स्पून प्रेले का के कड़ी बढून जाएगी आप त्यहान के आपकी हीट जो है जैसे जैसे कड़ी गाड़ी होती जाती है वैसे वैसे उसकी हीट बढ़ाते जाएं तो यह जल्दी पक जाएगी और जब आप यह देगें कि यह करीबन आधी रह गई यह पक पक के इस वक्त आप इसको उठाकर जो है वो एक बार छलनी में से गुजार लें किसी तो आप अच्छी तरह से स्क्वीज कर लें ताकि आपके सारे जो जूसिस हैं खुश्वू जो है वो इसमें आपकी कड़ी में बहुत अच्छी तरह से काइम रहे और इसके बाद आप इसको दुबारा से जो है वो अपनी पॉर्ट में उलट लें और दूसरी तरफ जो है आपके पकोडियों का मसाला जो है वो बिलकुल तयार पड़ा हुआ है और आप इसको पकोडियों को ओल गरम करके खुला तेल लेकर और उसमें फ्राइ कर लें और लाल हो जाएं तो आप इनको उबलती हुई कड़ी में शामिल कर दें और इसी तरह पर बारी बारी आप और बहुत ज्यादा है यह बहुत सारा बच गया है तो हम इसको जो है वो एक डिश में निकाल लेंगे और अपने पैन में सिर्फ इतना रहने देंगे के जिसमें हम इसको तड़का लगा सकें और यह 3-4 of a cup जो है वो ओल होगा ओल में जो है जो आपने चीजें रखी हुई और आप स्टोफ जो है वो बंद कर दें यानि चंद सेकेंड ही और इस तरह से यह जो तड़का है जैसे ही यह लाल हो जीरा और क्यूमिन सीट वगयरा आप इसको कड़ी को यह तड़का लगा दें और इस तरह से यह आपकी बहुत ही मज़ेतार कड़ी तयार होगी और आप यकीन कीजे कि जब किसी जमाने में हम इसको बनाते थे पाकिस्तान में तो हमारे हमसायों के हाँ से बरतन आने लग जाते थे कि इसमें कड़ी डाल कर भिजवा दें तमाम दुनिया में गूमते फिरते जो है वो इसकी मुक्तलिफ रेसिपी जो है वो हमारे सामने आई और उ झाल झाल